सभी बच्चों को नमस्कार। बात हो रही है सेंगेज कैलकुलस की, जिसके चैप्टर 5 Application of Derivatives की हम बात करें, जिसके Concept Application Exercise 5.5 की हम बात करें, तो देखते हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन मैं पढ़ता हूं, आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा। लिखा है X and Y are the sides of two squares such that y is equal to x minus x square. Find the rate of change of area of the second square with respect to first square. क्या बोला? कुछ बोला अंग्रेजी में। <laughs> उन्होंने कहा दो स्क्वायर्स हैं, चलिए मैं दो स्क्वायर ले लेता हूँ। मतलब यहाँ कंस्ट्रक्शन नहीं करना है, समझाने के लिए मैं दे रहा हूँ। दो स्क्वायर हैं, अब ये नहीं कहना कि इसकी लेंथ ब्रेथ कम ज़्यादा क्यों नहीं है, ये रेक्टेंगल दिख रहा है, वो बात की बात है। ये पहला स्क्वायर है और ये दूसरा स्क्वायर है, और पहले की साइड एक्स है, दूसरे की साइड वाई है, ठीक। तो इसका मतलब पहले की जो एरिया होगी मैं ए वन मान लेता हूं तो आएगा पाई एक्स स्क्वायर, और दूसरे की एरिया ए टू मान लेता हूं तो पाई वाई स्क्वायर। सही लिख रहा हूं? अरे भाई पाई एक्स स्क्वायर सर्कल का एरिया होता है, केवल एक्स स्क्वायर होगा और केवल वाई स्क्वायर होगा। ऐसी गलतियां स्टूडेंट करते हैं, इसे मैं, मैंने लिख दिया। तो पहले का एरिया है, दूसरे का एरिया है, और आपसे पूछ रहे हैं कि rate of change of area of second square with respect to, मतलब आपको जो निकालना है वो निकालना है D A two upon D A one, ये निकालना है आपको, ठीक। और आपको जो रिलेशन दिया है वाई और एक्स में, वो दिया है y is equal to x minus x square, यानी y is the function of x दिया गया है, y की वैल्यू x के टर्म में दी गई है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब प्रॉब्लम कैसे निकाली जाए उसको समझने की कोशिश किया जाए। चूंकि यहां पर एरिया जो है ना वो x का फंक्शन है, तो ये निकालना है आपको। मतलब हम ए वन को किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, तो आप कहें भाई ए वन को x के रेस्पेक्ट कर सकते हैं, तो हम तो D A one by D x निकाल सकते हैं ना, तो टू एक्स आएगा। और ए टू को किसके रेस्पेक्ट में कर सकते हैं, y के रेस्पेक्ट कर सकते हैं, तो टू वाई आएगा, ठीक। अगर ध्यान से देखो, आपको निकालना है D A one by D A, D A two by D A one. अब एक लफड़ा यहां पर आ रहा है, कैसे निकालें आप D A two by D A one कैसे निकाला जाए, बहुत ध्यान से समझिएगा, तो टेक्निकल चीज यहां पर है। अब आप कहेंगे मजबूरी ये है कि अगर दोनों को डिवाइड कर देंगे तब भी नहीं आएगा, अगर दोनों को आप डिवाइड करने की कोशिश करो तभी ये नहीं आने वाला है। तो मैं काम करता हूं, ये d ऑफ वाई स्क्वायर है, ये d A two x square है। ऐसा करता हूं, इसको हम x का फंक्शन मान लेते हैं, इसको x के रेस्पेक्ट करो तो आएगा two y d y by d x और ये आएगा टू एक्स। ऐसे कर दिया हमने, d ऑफ वाई स्क्वायर को हमने x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, क्योंकि y किसका फंक्शन है, x का फंक्शन है। Y किसका फंक्शन है, x का फंक्शन है। तो मैंने इसको इस प्रकार से लिख दिया। नहीं समझ में आई बात? बोले हाँ समझ में तो नहीं आई, नहीं समझ में आई ना, छोड़ो। अच्छा देखो ध्यान से, इसका मतलब ये हुआ कि मैं d by d x of y square upon d by d x of x square कर रहा हूं, क्योंकि y x का फंक्शन है। तो जब मैं इसको x के रेस्पेक्ट में करूंगा तो आएगा two y d y by d x, और एक्स स्क्वायर करूंगा तो टू एक्स आएगा। अब समझ में बात आ गई होगी, है ना। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा y upon x into d y by d x. अब d y by d x यहां से निकाल लो, यहां से जब d y by d x निकालोगे तो क्या आएगा, वन माइनस टू एक्स आएगा, रख दो यहां उठा करके। तो d A two by d A one is equal to y by x into one minus two x. तो ये आएगा आपका y one minus two x upon x is equal to y minus two x y upon x. तो ये आपका वैल्यू निकला, ठीक है। और आंसर ये आपका मैच नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा भाई? यही आंसर है, लेकिन मान लीजिए आपको मैच कराना है, आंसर यही है लेकिन मैच कराना है। तो देखो चूंकि y किसका फंक्शन है, x का फंक्शन है, तो मतलब आंसर ही गलत नहीं है। तो y की जगह क्या लिख सकते हैं, मैं ये आंसर अगर मैं ये नहीं लिखना लिख रहा हूं तो y की वैल्यू रख दो उठा करके, तो आएगा d A two by d A one is equal to y की वैल्यू क्या है, y की वैल्यू है, यहां से x कॉमन ले लो, x one minus x one minus two x upon x, x x cut गया, ब्रैकेट खोलो, one minus two x minus x plus two x square, तो आएगा two x square minus three x plus one, ये आया d A two upon d A one, ठीक है। तो ये है rate of change of area of second with respect to first. थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि कौन किसका फंक्शन है, किसके रेस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, भाई कौन किसका फंक्शन है, ठीक है। मतलब ये ध्यान देना पड़ेगा ना, जिसको डांट रहे वो किसका लड़का है, बोले अबे यार पंगा ले लिया तो वो तो डॉन का लड़का था। तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए ना कि किसके रेस्पेक्ट में उसको आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ठीक। तो ये फोर्थ क्वेश्चन है। नेक्स्ट इन द नेक्स्ट वीडियो। नमस्कार।